Hello students, welcome to Grade Booster Maths classes. स्वागत है आपका Grade Booster Maths classes में। आज इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम डिस्कस करने वाले हैं एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर से एक क्वेश्चन जो कि बोर्ड पे लिखा हुआ है। इसमें आपसे कहा है from the top of a building fifteen metre high the angle of elevation of the top of a tower is found to be thirty degree. From the bottom of the same building the angle of elevation of the top of the tower is sixty degree. Find height of the tower. यहाँ पर हमसे कहा है कि एक तो बिल्डिंग है जिसकी हाइट पंद्रह मीटर है और एक टावर है। तो यहाँ पे पंद्रह मीटर हाई बिल्डिंग को हमने ए से एज्यूम किया है। जब हम इस बिल्डिंग के टॉप से टावर के टॉप को देखते हैं तो angle of elevation बनता है, it means tower इससे ज़्यादा ऊंचा है। तो यहाँ से टॉप से जब इस टॉप को देखते हैं तो angle of elevation जो है वो थर्टी डिग्री आता है। अगर हम इसी बिल्डिंग के बॉटम से जब इस टावर के टॉप को देखते हैं तो ये angle of elevation जो है वो सिक्सटी डिग्री आता है। और हमें इस बिल्डिंग जिसको हमने सी डी से यहाँ पे एज्यूम किया है इसकी हाइट फाइंड आउट करनी है। और यहाँ पर ई एक पॉइंट है जहाँ पे ए ई और बी सी जो है पैरेलल हैं और सी ई और ए बी की जो हाइट है वो पंद्रह मीटर है। जब भी हमारे पास ऐसा केस हो कि राइट ट्रायंगल की फुल साइड ना हो, यानी जैसे अपने पास ये राइट ट्रायंगल है ए डी ई, इसकी कोई साइड गिवन नहीं है। दूसरी राइट ट्रायंगल अपने पास डी बी सी है, इसकी भी कोई फुल साइड गिवन नहीं है, लेकिन इस ट्रायंगल की इस साइड का एक हिस्सा, एक पार्ट हमें गिवन है। जब भी हमें कुछ पार्ट गिवन हो, फुल साइड गिवन ना हो, तो हम इक्वेशन सेट करते हैं। और इक्वेशन सेट करने के लिए हम ये देखते हैं कि हमारे पास जो दो राइट ट्रायंगल बन रही हैं उनमें कोई कॉमन साइड है या फिर दो साइड ऐसी हों दोनों ट्रायंगल की जिनकी लेंथ सेम हो। यहाँ पे कॉमन साइड तो नहीं है अपने पास, लेकिन इस ट्रायंगल में ए ई ए डी ई में और बी सी इस ट्रायंगल बी सी डी में दोनों की लेंथ जो है सेम है। तो हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो इस्तेमाल करके हम इस ट्रायंगल में ए ई फाइंड आउट करेंगे, इसमें बी सी, और दोनों को इक्वल पुट कर देंगे जिससे हमें इक्वेशन मिल जाएगी। तो चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले एज्यूम करते हैं कि जो डी ई है वो हमारे पास एक्स मीटर है। तो in triangle A D E हम लिखेंगे यहाँ पे in triangle A D E, इसमें हम ए ई फाइंड आउट करेंगे तो A E upon D E. अब ए ई हमारे पास बेस है और ये परपेंडिकुलर है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर होता है कोट ऑफ थीटा, ठीक है। तो ए ई अपॉन डी ई जिसको हमने x लिया है और कोट थीटा की वैल्यू है इस ट्रायंगल में हमारे पास thirty degree, cot thirty degree, ठीक है। इसके बाद अब हम यहाँ पर ए ई की वैल्यू निकालेंगे, यानी A E equal to x multiplied by cot thirty की जो वैल्यू है वो स्क्वायर रूट ऑफ थ्री होती है, यानी ए ई हमारे पास आ जाएगा root three x metre, first equation.
अब हम दूसरी ट्रायंगल बी सी डी में हम बी सी फाइंड आउट करेंगे। हम लिखेंगे in triangle B C D, इसमें B C upon D C equal to, B C base है, डी सी परपेंडिकुलर है, तो वही बनेगा अपने पास कोट, और इस बार थीटा है हमारे पास सिक्सटी डिग्री। ओके, तो ये अपने पास बन जाएगा B C upon D C जो है अपने पास वो फिफ्टीन प्लस एक्स है, x plus fifteen equal to cot sixty की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री। तो यहाँ से हमारे पास बी सी की जो वैल्यू है वो आ जाएगी x plus fifteen upon root three, ये वैल्यू हमारे पास आएगी बी सी की, ये इसके ऊपर आ जाएगा। ठीक है, इक्वेशन नंबर टू हम इसको पुट कर सकते हैं। फर्स्ट इक्वेशन में हमारे पास ए ई की वैल्यू है, सेकंड इक्वेशन में बी सी की वैल्यू है, और जो ए ई और बी सी दोनों इक्वल हैं तो हम यहाँ लिखेंगे from equation number one and two, ये अपने पास आ जाएगा root three x equal to x plus fifteen upon root three. क्यों? क्योंकि ए ई की वैल्यू रूट थ्री एक्स और बी सी की ये वैल्यू दोनों इक्वल हैं। ठीक है, तो अब यहाँ से रूट थ्री इधर मल्टीप्लाई में आएगा तो ये बन जाएगा three x equal to x plus fifteen. तो three x minus x two x equal to fifteen, so x is seven point five metre. X की वैल्यू हमारे पास सेवन पॉइंट फाइव मीटर आ गई। तो जो टावर की जो हाइट है, हाइट ऑफ टावर, ये अपने पास आ जाएगी fifteen plus seven point five यानी कि twenty two point five metre. एक चीज़ आ गई हमारे पास। अब इसमें यह भी पूछ रखा है, क्वेश्चन में लिखना ध्यान नहीं रहा, कि इन दोनों के बीच में, टावर के बीच में और बिल्डिंग के बीच में जो है वो डिस्टेंस कितनी है। तो वो डिस्टेंस हमारे पास ए ई है या फिर बी सी, कौन से में भी हम एक्स की वैल्यू पुट कर दें, यानी कि A E equal to root three multiplied by x है। एक्स अपने पास आया seven point five metre, root three की value one point seven three two multiplied by seven point five. जब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये अपने पास आएगा twelve point nine nine metre. और अगर आप रूट थ्री की value one point seven three use करते हैं और तब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आएगा twelve point nine seven five metre. तो ये कोई फ़र्क नहीं है, अगर क्वेश्चन में आपको वैल्यू दे रखी रूट थ्री की तो वो पुट कीजिए, अदरवाइज हम one point seven three two use करते हैं उससे ये आएगा, और ओनली इतना यूज़ करते हैं तो ये आता है। और आप आंसर में साथ में अप्रोक्स मीटर लिख देंगे। ओके, तो ये था आज का क्वेश्चन। उम्मीद है आपको अच्छी तरह से समझ में आया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, और ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much and have a nice day.